Realme and Oppo data transfer setting. नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का Techie Raj YouTube channel पर। तो दोस्तों आज के इस वीडियो पर हम डेटा ट्रांसफ़र के बारे में बात करने वाले हैं, ठीक है, कि आप जब भी दोस्तों अपने मोबाइल को पीसी पर कनेक्ट करते हैं तो उस वक्त दोस्तों आपको डेटा ट्रांसफ़र का सेटिंग चाहिए होते हैं। तो कई लोग ये सेटिंग जो है ढूंढ नहीं पाते, कई लोग ये सेटिंग नहीं कर पाते और कई लोग कर लेते हैं, ठीक है। जो कोई जानते हैं वो कर सकते हैं, अगर कोई नहीं जानते तो वो नहीं कर पाते। तो आज के इस वीडियो पर मैं आपको इसी के रिगार्डिंग पर सेटिंग जो है वो बताने वाला हूँ। तो वीडियो को अंत तक देखें, जो सेटिंग है आप उसको फॉलो कर लीजिए तो डेटा ट्रांसफ़र सेटिंग आपका हो जाएगा। वीडियो शुरू करने से पहले अगर आपने चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो सब्सक्राइब करके bell icon को क्लिक करें। यदि आप ऑनलाइन पैसा कमाना चाहते हैं तो वीडियो डिस्क्रिप्शन पर आपको लिंक मिल जाएगा, ठीक है। और किसी भी प्रॉब्लम के रिगार्डिंग पर हमें Twitter पर फॉलो करके मैसेज कर सकते हैं। तो चलिए वीडियो शुरू करते हैं। तो दोस्तों सबसे पहले सेटिंग पर जाना होगा। सेटिंग पर जाने के बाद स्क्रॉल डाउन करें एंड then आपको मिलेगा दोस्तों यहाँ पर एडिशनल सेटिंग। एडिशनल सेटिंग पर आपको ओके, तो एडिशनल सेटिंग पर आपको नहीं जाना है, ठीक है। हमें दोस्तों सर्च करना था अबाउट फ़ोन, तो अबाउट फ़ोन कहाँ पर है चलिए वो देखते हैं। तो यहाँ पर है अबाउट फ़ोन। तो अबाउट फ़ोन पर जाने के बाद best band and kernel version पर क्लिक करना है। बिल नंबर पर आपको क्लिक करना है सात बार। उसके बाद दोस्तों आपका डेवलपर ऑप्शन इनेबल हो जाएगा, वो है एडिशनल सेटिंग पर। तो उसके बाद आपको डेवलपर ऑप्शन मिलेगा तो उसको इनेबल करें एंड then आपको यहाँ पर नीचे सर्च करके जाना है डेटा कॉन्फ़िगरेशन ऑप्शन, ठीक है। तो जैसे कि आप स्क्रीन पर देख सकते हैं सेलेक्ट यूएसबी कॉन्फ़िगरेशन, तो उसको आपको क्लिक करना है। उसको क्लिक करने के बाद दोस्तों आपको मिलेगा मीडिया ट्रांसफ़र प्रोटोकॉल, ठीक है, एमटीपी। तो आपको वो जो है इनेबल कर देना है। ये जैसे इनेबल करेगा दोस्तों आपका जो है यहाँ पर ट्रांसफ़र सेटिंग बन जाएगा। अभी दोस्तों यहाँ पर एक और सेटिंग है डिफ़ॉल्ट यूएसबी कॉन्फ़िगरेशन, तो इसको भी जाके आपको फ़ाइल ट्रांसफ़र कर देना है। नो डेटा ट्रांसफ़र करोगे तो आपका कोई भी डेटा आप ट्रांसफ़र नहीं कर सकते, तो आपको जाके ये सेटिंग कर देना है। उसके बाद दोस्तों आपका सेटिंग हो जाएगा, ठीक है। तो ये है दोस्तों आपका डाटा ट्रांसफ़र सेटिंग पीसी के साथ में। तो ये सेटिंग अगर आप करते तो बहुत आसानी से आप जो है पीसी पर अपना डेटा को ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ठीक है। तो आज के इस वीडियो पर दोस्तों बस इतने, उम्मीद करते हैं आपको वीडियो पसंद होगा। Thanks for watching.